जयंत चौधरी जी का एक बयान जा रहा है कि चवन्नी थोड़े ना जो पलट जाएँगे, क्या कहेंगे?
सरकार ने बहुत देर से ये कदम उठाया है। कल तो मैं बना वाराणसी में गया था rahul gandhi की यात्रा के स्वागत की तैयारी कराने के लिए। आपस में क्या बातचीत हुआ इसकी जानकारी मुझे नहीं।
जानकारी नहीं है या बताने को मना किया गया?
नहीं, ऐसी कुछ बात नहीं। असली सम्मान तब होगा जब देश के किसानों को, प्रदेश के किसानों को उनके वाजिब अधिकार मिलेंगे।
4PM News Network में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ क्षितिज कांत। RLD की बात की जाए तो पिछले 48 से 72 घंटे के बीच में जो लगातार जो चर्चाएँ चल रही है, पूरा देश देख रहा हो, RLD पार्टी सभी की नजर में है और बातें ये तक हो रही हैं कि RLD के जो शीर्ष नेतृत्व है कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के तमाम बड़े नेताओं के संपर्क में है और ये तक बातें हो रही हैं कि आने वाले समय में RLD भारतीय जनता पार्टी के साथ गठबंधन कर सकती है, एनडीए में शामिल हो सकती है। और आज आपने देखा किस तरीके से चर्चाएँ चली और भारत रत्न की प्राप्ति हो चुकी है दादाजी को जयंत चौधरी के। और हमारे साथ इस समय बात करने के लिए रामाशीष जी हैं, हम बात करेंगे। सर, लगातार बात हो रही है कि RLD भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन में आ सकती है और दूसरी बात ये भी है, जयंत चौधरी जी का एक बयान जा रहा है कि चवन्नी थोड़े ना जो पलट जाएँगे, क्या कहेंगे?
हाँ। देखिए, आज तो प्रसन्नता का दिन है कि चौधरी चरण सिंह जी को भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। ये RLD की बहुत पुरानी मांग है और हम लोग भी चाहते थे कि चौधरी चरण सिंह जी किसानों के मसीहा रहे हैं, उन्हें भी भारत रत्न से सम्मानित किया जाए। सरकार ने बहुत देर से ये कदम उठाया है, देर से ही सही उसने सम्मानित किया है, इसलिए उनको धन्यवाद, उनका अभिनंदन। जहाँ तक इंडिया गठबंधन और RLD का सवाल है, तो अभी तक ऐसी कोई सूचना नहीं है यहाँ कि उस आधार पर हम इसका कोई उत्तर दे सकें। अभी कल तो मैं बना वाराणसी में गया था rahul gandhi की यात्रा के स्वागत की तैयारी कराने के लिए, तो अभी हम लोगों को कोई ऐसी जानकारी नहीं है। RLD का जो भी फैसला होगा हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष करेंगे, उनके फैसले के साथ हम लोग जुड़े हुए हैं।
अभी अगर करंट बात की जाए तो क्या सपा सुप्रीमो Akhilesh Yadav से कुछ अंदरूनी कुछ अनबन भी हुई है क्या? क्योंकि राजनीतिक विशेषज्ञ बात कर रहे हैं, क्या वाकई में ऐसा कुछ है सीट बंटवारे को लेकर कोई ऐसी बात?
ऐसी कोई खबर तो नहीं है, क्योंकि दोनों नेताओं ने आपस में बैठ कर के सहमति बनाया था। सहमति के आधार पर सात सीटें तय हुई थी। अब उसमें क्या, उसमें अंतर्निहित आपस में क्या बातचीत हुआ, इसकी जानकारी मुझे नहीं।
जानकारी नहीं है या बताने को मना किया गया?
नहीं, इसकी जानकारी नहीं है, सही
मुस्कुराहट बहुत कुछ बता रही है सर।
नहीं, ऐसी कुछ बात नहीं, कोई ऐसी बात
बीजेपी के बड़े नेताओं के भी संपर्क में ऐसी बातें हो रही, पब्लिक बात कर रही है, राजनीतिक विशेषज्ञ बात कर रहे हैं, तमाम नेताओं की चर्चा में इस समय RLD और ये भी कहा जा रहा है अगले 24 से 48 घंटे में गठबंधन कर सकती बीजेपी के साथ। क्या ऐसी कोई बात या कोई सुपुकाहट आप तक आई हो?
नहीं, <clears throat> ऐसी कोई जानकारी हम लोगों को नहीं मिली है प्रदेश कार्यालय को। और जब तक कोई ऐसा कोई निर्णय नहीं हो जाता है, हम लोग तो जो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष का जो भी फैसला होगा उस उनके फैसले के साथ हैं।
अच्छा, दूसरी बात कर ले, आज तो भारत रत्न की प्राप्ति हो गई है, काफी लंबे समय से जिसका इंतजार था, सरकार को क्या कुछ कहेंगे और इसका किस तरीके से स्वागत कर रही है RLD?
देखिए, मेरा कहना है कि चौधरी साहब को भारत रत्न मिला, इसका मैं अभिनंदन करता हूँ, धन्यवाद सरकार को देता हूँ। लेकिन चौधरी साहब का पूरा जीवन किसानों के लिए समर्पित और असली सम्मान तब होगा जब देश के किसानों को, प्रदेश के किसानों को उनके वाजिब अधिकार मिलेंगे, एमएसपी पर कानून बनेगा, उनके उत्पादन का लाभकारी मूल्य मिलेगा। उनके घर के आज करोड़ों नौजवान बेरोजगार हैं, रोजी रोटी की कोई समस्या नहीं, समस्या पैदा हो गई है, उनको रोजगार मिलेगा। सेना में हर साल भर्ती होती थी, सत्तर से अस्सी हज़ार भर्तियां होती थी जो बंद पड़ी हैं। लगभग पाँच छः लाख पदों पर आज तक कोई भर्ती नहीं हुई है। तो किसान के बेटे तो फौज में जाते हैं, फोर्स में जाते हैं, किसान अपने उत्पादन का लाभकारी मूल्य चाहता है और आज भी दिल्ली के बॉर्डर पर किसान बैठा हुआ है। इस जाड़े की सर्द हवाओं के बीच में वो वहाँ ठिठुरन में बैठा हुआ है। सरकार ने किसान आंदोलन के दौरान अनेक वायदे किए, वायदे समझौता हुआ, आंदोलन वापस हुआ, लेकिन आज तक एमएसपी पर कोई कानून नहीं बन सका। तो मैं तो ये अनुरोध करूंगा और हम लोगों की ये इच्छा है कि सरकार किसानों को उनकी समस्याओं से मुक्ति दिलाए। किसानों की जो आमदनी दूना करने की बात कही गई थी उसे मंजिल तक पहुंचाने के लिए कदम उठाए, तभी चौधरी चरण सिंह का असली सम्मान होगा, सार्थक सम्मान माना जाएगा।
गन्ना बेल्ट की बात की जाए तो लगातार आप लोग आवाज़ बुलंद करते रहे, कुछ ही समय पहले प्रदर्शन भी हुआ और कहीं ना कहीं सरकार झुकी भी उस पर और उस पर वर्क भी हुआ। आगे क्या देखते हैं, क्योंकि गन्ना बेल्ट पे लगातार समस्याएं व्याप्त है और उसके बड़े नेता आपकी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं।
देखिए, हम लोग लगातार गन्ना में गन्ना मूल्य बढ़ोतरी को लेकर के डीएम के माध्यम से मुख्यमंत्री को ज्ञापन देते रहे, राज्यपाल के माध्यम से ज्ञापन देते रहे, सदन से लेके सड़क तक लड़ाई लड़ते रहे, लेकिन सरकार ने गन्ने मूल्य का जो गन्ना मूल्य में वृद्धि किया है, चार पाँच साल के बाद बीस रुपये प्रति क्विंटल की वृद्धि किया है। एक तरह से ऊँट के मुंह में जीरा जैसा है। इसलिए हम लोग चाहते थे कि गन्ने का मूल्य कम से कम साढ़े चार सौ, पाँच सौ रुपये क्विंटल होना चाहिए। सरकार ने एक वायदा किया था कि अगर चौदह दिन में पेमेंट नहीं होता है तो ब्याज सहित पेमेंट हम किसान को दिलाएंगे। वो आज तक पेमेंट ब्याज सहित नहीं हो रहा है, आज भी बकाया है गन्ना किसानों का मिलों पर। तो ये असली समस्या है, इसका समाधान सरकार को ढूंढना चाहिए।
एक आखिरी प्रश्न है, इस समय अभी इंडिया अलायंस में गठबंधन में है और नीतीश कुमार ने पहली बैठक पटना में कराई थी इंडिया अलायंस की, क्या उनके जाने से आपको नाराजगी है, क्या RLD को नाराजगी है भारतीय जनता पार्टी के साथ गठबंधन करने की वजह से?
देखिए, नीतीश के फैसले से लोग हतप्रभ हैं। अब नीतीश ने क्यों ऐसा फैसला किया वही जानते हैं, लेकिन बिहार में जो समस्याएं खड़ी हैं, बिहार में नीतीश के जाने से लोगों में बड़ा ही एक तरह से मायूसी है कि नीतीश से ये उम्मीद नहीं थी, जो खुद गठबंधन बना रहे थे वही गठबंधन छोड़ के चले जाएंगे।
नाराजगी तो है कहीं ना कहीं आपको।
वो सबको नाराज़गी है जो राजनीति में हम लोग इंडिया गठबंधन में हम लोग भी, अभी कल मैं बनारस में था तो कह के आया था, लोगों से अपील करके आया था। हाँ, तो हम लोग तो अभी इंडिया गठबंधन के साथ हैं, तो मायूसी रहेगी।
राहुल की यात्रा को कैसे स्वागत कर रहे हैं आप?
अब जो भी होगा अब इंतज़ार करिए। हम लोग, हम तो कल गए थे, आगे क्या फैसला होता है अब देखना है।
फैसले का इंतजार हो रहा है लगातार। RLD पूरे देश भर में चर्चा में है, कहीं ना कहीं गठबंधन की बात करी गई भारतीय जनता पार्टी के साथ तो कहीं ना कहीं बचते हुए दिखाई दिए, लेकिन नीतीश कुमार के गठबंधन में जाने से कहीं ना कहीं नाराजगी है। सब क्लियर है, कुछ आने वाले घंटों में बात जिस तरीके से हो रही थी, राजनीतिक विशेषज्ञ कर रहे थे कि गठबंधन में आ सकती है RLD, तो कहीं ना कहीं अभी क्लियरिटी नहीं है, शीर्ष नेतृत्व का इंतजार हो रहा है। देखते रहिएगा 4PM News Network, इस मुद्दे से जुड़ी हुई सारी खबरें होंगी और पब्लिक के बीच में जा करके दिखाते रहेंगे कि पब्लिक क्या सोच रही है और पब्लिक के बड़े नेताओं से ही बात होगी। जुड़े रहिएगा 4PM News Network के साथ। मैं हूं क्षितिज कांत, कैमरा पर्सन शुभम के साथ। धन्यवाद।